आज हम देखेंगे कि कौन सी बेस्ट टॉप 10 गेम्स हैं अपनी ये प्ले की जो बहुत चल्दी अपना एक्सबॉस पास के साथ आपको फ्रीमें के लिए को मिलेंगे आप डाउंडोड कर रहेंगे फ्रीमें अपने एक्सबॉस पे या एक्सबॉस पे थे फास पीची तूपी वर्यं पिपंध तो लाइत बेगिन फीजव दो हमारी फिर्स ग्यम है बैटलफिल्द 5 यह एक लेटस्ट एंट्री है बैटलफिल्स इरीज में तो अगर मैं बात परूँन बैटलफिल्स की ओवराल सीरीज से 1,2, तक तो उसके बाद यह जो है सबसे जादा स्ट्रॉंगेस कंटेंडर है वर्ल्ड वार टू वर्ल्ड के आसपास इसका सारा स्टोरी नाइड मोड सेट अप हुआ हुआ है और ग्राफिक्स के इंप्रूव्मेंट लेवल पे इस ए वेरी हुज जंप इसकी जीते भी पीछले प मोड में खेलते हैं तो आपको स्राउंडिंग में काफी अच्छे मतलब ग्राफिक्स एंवार्मेंट को देखने को मिलेगा प्लस इसमें सिंगल प्लेयर जो स्टोरी मोड वो तो स्ट्रॉंग ही है पर इसके साथ साथ आपको मल्टिप्लेयर मोड भी मिल जाता है जिसमें आ आप बैटल रोयल टाइप गेम खेल सकते हैं तो यह काफी जादा सक्सेस्फुल नहीं था बड़ स्टिल वेरी हुज लार्ज स्केल मल्टिप्लेयर मैप्स है तो हमारी नेक्स सेकंड गेम है अपना मास एफेक्ट 3 जो की एक ग्रेट एंट्री लेवल है इन स्रीज ओफ मास एफेक्ट सीरीज में और जो यह काफी पुरानी गेम हो चुकी है बर स्टिल आज 2020 के स्टेंडर्स के हिसाब से भी इसका गेम प्लेट काफी अच्छा है और इसका बेस्ट एंड स्ट्रॉंग पॉइंट है कि यह इसकी काफी लांग स्ट्रॉल एंड स्ट्रॉंग स्टॉड की लाइन अप है और सिंगल प्लेयर मोड में आप उसको पेलने में काफी जाधा मदा आएगा और इसमें आपको मेंली आप ऐसे करेक्टर को प्ले कर रहे हैं जिसने अपना अर्थ को और हुमन सिविलीजेशन को और युनिवर्स की सिविलाजेशन को क्रूल अ एलियन से अपने आपको बचाना है प्रोटेक्ट करना है तो इसमें मल्टिप्लेयर मोड भी है बट यह मल्टिप्लेयर मोड काफी ज़्यादा सक्सेस्फुल नहीं था और नहीं इसकी कोई ज़्यादा फॉल्विंग नहीं तो अचक्त के पॉल्ट वाइस तो नेक्स्ट वेफ टू यह मेरी सबसे परसमल बेस्ट गम है इसमें आप ऑल्मोस हर मोड में चाहिए मल्टिप्लेयर मोड हो यह सिंगल प्रय अभोड हो आपको हर मोड में बहुत ही वहाद एन्जॉयमेंट और गेंपले देखने को मिलेगा ग्राफिक्स तो इसमें बहुत बढ़िया ही है बट साथ के साथ इसमें जो कॉपरेटिव एक्षिन है पाइलेट और एक उसके टाइटन रोबोट के बीच में और स्पेसिफिकली विदिन दूरिंग एक्षिन गेम अगर आप जब भी मोर के अटाक्स और सब कुछ देखने को मिलता या करने को मिलता है तो ओवरॉल इसमें जो कमबाट एक्सपिरियंस है जो गेम प्ले एक्सपिरियंस है मेरी तरफ से फाइव स्टार रेटिंग है इस ओवरॉल लिस्ट में वेरी गुड गेम तो प्ले तो नमबर फोर गेम है हमारे पास Mirror Edge Catalyst तो यह गेम अपनी जो प्रिवियस गेम Mirror Edge के ऊपर एक नहीं गेम है और यह उसी गेम की जो लेगेसी और सक्सेस है उसको कंटिन्यू रखती है तो इसमें कोई यह परस्नल शूटर या उस टाइप की गेम नहीं है इसमें जो आपको अपनी फिजिकल बॉड़ी प्लस इसमें जो नहीं गेम में पिछले वर्जन के कंपैटेवली ग्लाफिक बिल्ड़ प्लेयर कंट्रोल को इसको बहुत जादा ध्यान दिया गया है कुछ जो एन्वायरमेंट में पिछले गेम ही थे वो भी कवर अप किये गया है और ओवरॉल जो इसमें सिटी बिल्ड ह कर भी किया गया हूँआ, अपलथ सिंगल प्लेयरमोड मीध ही इसमें कोई जादा मुल्डि प्लेयरमोड मोड नहीं हैं बस उस केस में भी इसमें जो गीम स्टोरी लाइनप है वो काफी जादा सिट्रॉंग है तो नेक्स गेम जो हमारी है वो है Star Wars Battlefront 2 जितने भी Star Wars सेरीज के फैन है उनके लिए बहुत बढ़िया गेम है इस गेम में Star Wars के जितने भी एराज है वर्ल्ड है उनको बहुत ब्यूटिफिकली डिपेट किया गया है ग्राफिक्स लेवल काफी बढ़िया है एवन जो बैटल वर्ल्ड दिखाए गया है वो बहुत सेनिकली काफी ब्यूटिफली डिवल्प किया हुए है गेम प्ले कंट्रोल बहुत बडिया है स्पेसिफिकली इसमें जो नंबर ऑफ गेम मोड्स है वो बहुत ज़ादा है आप जितने भी इसमें एक्स्ट्रा डिल्सी पैक्स लेते जाएंगे आप उतने ही मीम मोड्स और केमपेंज खेलने को मिलेंगे स्टोरी लाइनप काफी स्टॉरी लाइनप काफी स्टॉरी लाइनप काफी स्टॉरी लाइनप है इसमें जाए आप अपने दोस्तों के साथ और्लाइन खेल सकते हैं सोलो खेल सकते हैं या multiplayer modes में आप completely world level पे भी खेल सकते हैं एक गेम के यूनिक बात है कि आप इसमें Star Wars के hero की तरह के character को भी play करके खेल सकते हैं या simple एक infantry soldier unit की तरह भी केल सकते हैं हमारी number 6 series में है Need for Speed Heat जो racing games lovers के लिए बहुत बढ़िया game है and Need for Speed series की यह बहुत recent game है और यह Need for Speed Most Wanted जो सबसे most popular game रही है उसकी legacy को continue रखती है तो इसमें आपको cops के साथ fight करने को भी मिल जाएगा आपको इसमें अपना day mode हो या night mode हो उसमें बहुत beautifully depicted different missions को gameplay करने के लिए मिलेगा तो as compared to previous games series में जो रही है उनसे यह open world level पे maps के scale level पे काफी जादा बड़ी game है तो चाहिए आप उसको storyline mode में के लिए या open world level mode में के लिए अपने friends के साथ खेले तो इसमें काफी जादा missions आपको खेलने को मिलेंगे प्लस इसमें जो बहुत ज्यादा improvement की ती है वो की ती है customization में तो इसमें आप ज्यादा detail में कार की customization तो करी पाएंगे प्लस इसमें एक option added किया गया है कि जो आप character develop कर रहे है player ऐसे develop कर रहे हैं आप उनको भी customize कर सहेंगे तो हमारी next game है अपना the sims 4 which is one of the best ultimate level fantasy of virtual life game जिसमें आप एक अपना virtual character develop कर सकते हैं right from clothing customization से लेके आपकी body customization in-depth customizations है इसमें और इसमें आप एक virtual complete social life जी सकते हैं जाहे आप उने अपना घर बनाना हो business develop करना हो एक social party events करने हो marriage है kids करने है जो भी है यह एक अप असलियत वाली भड़ी life में कर सकते हैं या करते हैं वह आप इस वाले social life या virtual life में कर सकते हैं इसमें काफी सारे DLC packs available है तो इन DLC packs के साथ आपको बहुत सारे extra features और deep integration of social life virtual life के features मिल जाते हैं और इसका जो online world है वो भी काफी अच्छे scale पर काफी बड़े scale पर है जिसमें hundreds of thousands of players all over the world involved है if I'm not happy with the layout of my house now I can just pick up a room and move it and the rooms furniture and decor will come right along with it even with the many new ways to customize a house building is faster than ever these new tools are tactile powerful and a lot of fun now this is a house any Sam would be proud to call home number eight पे है हमारा Dead Space 2 one of the most creepiest game in the list तो यह इसका जो गीब का horror action sequence है वो काफी जादा बढ़िया है काफी जादा intriguing है और 2020 के gameplay के standards के हिसाब से भी इसमें वो काफी जादा better level पे है जो इसकी पुरानी इसमें dead space 2 से पहले जो dead space आई थी उससे compare किया जाए तो इसमें अपना जो gameplay है प्लस graphics है काफी जादा better है बट मैं आज के standards के हिसाब से उसका graphics को जादा बहुत अच्छा नहीं कहूंगा बट still very much playable है इसमें कोई different modes नहीं है mostly इसमें single player mode ही है क्योंकि एक परानी game है बट जो single player story mode भी है वो काफी जादा लंबा और काफी जादा intense और strong gameplay को depict करता है खासकर जो इसमें action gameplay जो है वो आज के standards के हिसाब से भी काफी जादा अच्छा है तो overall all मैं कहूंगा कि 3PS और scary games के level पे इस game को आज भी काफी अच्छी rating दी जा सकती है but if you can get here I can treat you because I'm not the one she but if you can get here so number 9 पे है हमारी नेक्स्ट गेम plants versus zombie garden warfare 2 तो ये गेम जो है वो एक nostalgic plant versus zombies platform game के पर डिपेक्ट की है जो हम काफी पहले mobiles और tablets वगर आपे केलते थे और ये जो game है ये एक multiplayer mode में develop की गई है और ये खासकर design की गई है इसके environment को design किया गया है यंगर जनरेशन के जो PC gamers है यंगर जो बच्चे हैं उनके लिए attract करने के लिए इस game को design किया गया है इसके बावजूद भी इसका जो fun level है जो entertainment level एक multiplayer है वो काफी अच्छा है तो even जो adult game PC players है उनको भी काफी पसंद आएगा और इसमें काफी वास्केल game maps है और modes है और इसमें काफी बड़े online events भी खेले जा सकते हैं तो overall in all यह काफी intriguing game है और मैं अगर कहूं younger generation के लिए तो इसको एक 5 star rated multiplayer game कहा जा सकता है आज की देख में तो हमारी last game है number 10 game है Unravel 2 तो overall list की बात करें तो यह एक यूनीक game है overall list में क्योंकि यह कोई AAA title या कोई third person first person shooter game नहीं है यह एक platform game है even platform game होने के बावजूद भी इसके जो graphics level है और gameplay level है और काफी जा attractive है intriguing है plus आप इसको single mode में या एक friend के साथ dual mode में भी खेला जा सकता है जिसमें आपको काफी अची coordination बनाके हर level को cross करना पड़ेगा intelligence level को use करना पड़ेगा प्लस इसका जो storyline mode है वो भी काफी जादा interesting है तो आपको overall game को complete करने में काफी जादा मजा आएगा और गेम में जो platforming experience है वो semi physics gameplay के साथ develop किया गया है ताकि आपको हर particular level को cross करने में जो challenge है वो cross करने में काफी जादा मजा आए और realistic feel आए तो overall and all मैं काऊंगा यह काफी hardcore platforming experience आपको दे सकता है तो मेरे इसाब से बहुत बड़िया game है experience करने के लिए तो guys यह थी हमारी top 10 EA play की games जो बहुत जल्दी December में आपको Xbox Game Pass के through free में download करने के लिए और gameplay करने के लिए मिल जाएंगी hopefully आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा and please do like subscribe and share जरूर करें हमारी वीडियो को और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि आपको हमारे आने बाले वीडियो के बारे में पता दलता रहे सब तक के लिए शब्बागे सायो नारा गुट पाई